दिल इबादत, तड़प तड़प, दस बहाने, हम रहे या ना रहे, तू जो मिला हो गया सब हासल, जैसे शानदार गानों को आवाज देने वाले मशूर सिंगर केके अब इस दुनिया में नहीं रहे सिंगर मंगलवाद रात को कॉलकता में एक लाइफ परफॉर्मेंस दे रहे थे, और इसी दोरान उनकी तबित बिगड़ गई, उन्हें अस्पिताल ले जाया गया, जहां डॉक्टर ने बताया कि उनकी हार्ट इटाक से मौत हो गई, केके के जाने से बॉलिवड इंडिस्ट् उनके गाने लोगों की जुबान और दिल के करीब रहते हैं, केके को सिंगिंग की दुनिया का बेताज बादशा कहा जाता है, हाला कि उन्होंने कभी गाना सीखा नहीं था, लेकिन बिना गाई की सीखे केके ने एक से बढ़कर एक हिट गाने दिये हैं, अपने गाने की जर रुपियों में केके के पास 11 करोड रुपे से जादा किसम पत्ती है, केके अपने गाने के लिए अच्छी खासी रकम वसूल करते थे, अपनी आवास के दम पर केके बहुत लक्शुरी लाइफ के मालिक बन गए थे, केके वैसे तो दिल्ली के रहने वाले थे, लेकिन मुंकाली शानगर है, जिसमें वो अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ रहते हैं, केके के घर का इंटीरियर बहुत खूबसूरत और लक्शुरी है, केके का नाम इंडुस्ट्री के सबसे महेंगी सिंगर्स के लिस्ट में शुमार था, वो एक गाने के लिए 5-6 लाग र पे तक फीस लेते थे, आलिशान घर के अलावा केके के पास कई लक्शुरी और शानदार गाडियों का भी कलेक्शन था, वो अक्सर महेंगी कार में सफर करते नजराते थे, उनकी कई तस्वीरे सोशल मेडिया पर वाइरल होती रहती हैं, इसी साल उन्होंने ओडी RS5 खरी इसकी फोटोज उन्होंने इंस्ट्रग्राम पर शेयर की थी, इसके अलावा उनके पास जीब शेरों के मर्सिटीज बेंजे क्लास जैसी कई कार थी, बता दे केके को बॉलिवुड में संजली लभनसाली की फिल्म हम दिल दे चुके सनम से 1999 में बड़ा ब्रेक मिला, तडप तो मानो केके बॉलिवुड इंडस्ट्री में छा गए, केके के सैकलो गाने आज भी बेहद लोग प्रिया हैं, तडप तडप के दस पहाने और तूने मारी एंट्रियां के अलावा यारो, पल, कोई कहे कहता रहे, मैंने दिल से कहा, आवारापन, बंजारापन, अजबसी, खुदा जाने और दिले बादत, तू ही मेरी शब है, छोड़ाए हम वो गलियां, जिन्दगी तो पल की, जैसे गाने आज भी खूप सुने और गुन-गुनाए जाते हैं। खुआ गलिए जाते हैं।